केमिस किताब से जो कुछ चीज हमें सीखने को मिलती है वो इस प्रकार है जब तुम पूरे दिल से किसी चीज को पाना चाहते हो तब ही तुम उस विश्वास के सबसे नजदीक होते हो और वो शक्ती सदेव सकारतमक होती है कुछ भी सीखने का एक ही तरीका है और वो है कर्म जब तुम सचमुच किसी चीज को पाना चाते हो तो संपूर्ण स्रिष्टी उसकी प्राप्ती में मदद के लिए तुम्हारे लिए शडियन्त रस्ती है यानि कि जब तुम सच मुझ किसी चीज को पूरे दिल से पाना चाते हो तो उसके लिए पूरी काइनात आपकी मदद करती है इस दुनिया में एक ही चीज है जो किसी भी सपनी को पूरा होने से रोकती है और वो है असफलता का डर इंतजार करना कष्ट दायक है भूलना कष्ट दायक है लेकिन ये ना जानना कि इन में से क्या करे सबसे अधिक कष्ट पहुचाने वाला है जीवन में जो साधारन चीजे होती हैं वही सबसे असाधारन होती हैं और केवल बुद्धिमान लोग ही ने देख सकते हैं हर किसी को इस पस्ट है कि और लोगों को अपना जीवन कैसे जीना चाहिए पर उन्हें अपने बारे में कुछ भी नहीं पता होता एक बच्चा अपने से बड़ों को तीन चीजें आराम से सिखा सकता है बिना किसी कारण के खोशोना हमेशा कुछ करने में वैस्ट होना और ये जानना कि जो वो चाता है उसे पूरी ताकत के साथ कैसे मांगा जाए दुनिया में कोई भी चीज कभी भी पूरी तरह से गलत नहीं होती यहां तक कि रुखीवी घड़ी भी दिन में दो बार सही होती है तुम वो हो जो तुम होने का यकीन करते हो दुनिया का सबसे बड़ा जूट क्या है? दुनिया का सबसे बड़ा जूट ये है कि हमारे जीवन में एक समय ऐसा आता है जब हमारे साथ हो रहे चीजों पर हम नियंतरन खो देते हैं और हमारा पूरा जीवन भाग दोरा नियंतरित होने लगता है मैंने जिन्दगी में बहुत कुछ मिस किया और वो सिर्फ इसलिए क्योंकि मैं मिस करने से डरता था जिन्दगी में हर एक चीज बस एक ही बार होती है वो फिर कभी नहीं हो सकती लेकिन हर वो चीज जो दो बार होती है वो निश्चित रूप से तीसरी बार भी होगी बुद्धिमान सिर्फ इसलिए बुद्धिमान है क्योंकि वो प्रेम करते हैं मूर्ख सिर्फ इसले मूर्ख है क्योंकि वो सोचते हैं कि वो प्रेम को समझ सकते हैं